नमस्कार जी 2014 के बाद से भारत में जितने भी बजट आये हैं, उनमें एक पैटर्न रहा है पैटर्न ये हैं कि हमारी सरकार का हर बजट वर्तमान चुनोतियों के समाधान के साथ ही न्यू एज रिफॉंप्स को आगे बढ़ाता रहा है ग्रीन ग्रोथ और एनर्जी ट्रांजिशन के लिए भारत की रणनीती के तीन मुख्य स्थम रहे हैं पहला रिन्यूबल एनर्जी का प्रोड़क्शन बढ़ाना दूसरा अपनी अर्थेववस्ता में फोसिल फ्यूल का इस्तेमाल कम करना और तीसरा देश के अंदर गैस बेज एकोनोमी के तरफ तेज गती से आगे बढ़ना इसी रणनीती के तहट चाहे इथेनोल ब्लेंडिंग हो पी एम कुसुम योजना हो सोलर मेनिफेक्टरिंग के लिए इंसेंटिव देना हो रूप टॉप सोलर स्कीम हो कोल गैसिपिकेशन हो बैटरी स्टोरेज हो बीते वर्षों के बजेट में अनेक महत्वपों गोश्णाय हुई है इस साल के बजेट में भी इंडिस्ट्री के लिए ग्रिन क्रेडिट्स है तो किसानों के लिए पी एम प्रणाम योजना है इसमें गाउं के लिए गोबर्धन योजना है तो शहरी खेत्रों के लिए वेहिकल स्क्रेपिंग पालिसी है इसमें ग्रीन हाइड्रोजन पर बल है तो वेटलेंड कंजर्वेशन भी उतना ही फोकस है ग्रीन ग्रोथ को लेकर इस साल के बजेट में जो प्रावधान किये गए है वो एक तरह से हमारी भावी पिड़ी के उजवल भविश्य का सिलान्यास है फ्रेंड्स भारत रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सिस में जितना कमांडिंग पोजिशन में होगा उतना ही बड़ा बडलाव वो पूरे विश्व में लासना है ये बजेट भारत को ग्लोबल ग्रीन एनर्जी मार्केट में एक लीड प्लेयर के रुप में स्थापित करने में भी एहम भूमी का निभाएगा इसलिए मैं आज एनर्जी वर्ल से जुड़े हर स्टेकोलर को भारत में निवेश के लिए आमंत्रित करता हूँ विश्वा आज अपनी रिन्योबल एनर्जी सप्लाई चेंज को डाइवर्थिफाई कर रहा है ऐसे में इस बजेट के माद्यम से भारत ने हर ग्रीन इन्वेश्टर को अपने यहां निवेश का बहतरीन अउसर दिया है ये इस सेक्टर में आ रहे स्टार्ट अप्स के लिए भी बहुत ही उप्योगी साबित होने जा रहा है साथियों 2014 के बाद से ही भारत मेजर एकोनोमिज में रिन्यूबल एनर्जी कैपिसिटी एडिशन में सबसे तेज रहा है हमारा ट्रेक रिकॉर्ड बताता है कि रिन्यूबल एनर्जी रिसोर्सिस को लेकर भारत जो लक्षत तय करता है उसे समय से पहले पूरा करके दिखाता है हमारी इंस्टोर्ड एलेक्रिसिटी कैपिसिटी में 40% नौन फोसिल फ्यूइल के योगदान के लक्ष को भारत में 9 साल पहले ही प्राप्त कर लिया पैट्रोल में 10% इथेनोल ब्लेंडिंग के लक्ष को भी भारत ने 5 महिना पहले ही हासिल कर लिया 20% इथेनोल ब्लेंडिंग के लक्ष को भी भारत ने 2030 से कम करके 25-26 तक पुरा करने का निरधारी किया वर्स 2023 तक 500 घीकवोट नोन फोसिल बेज इलेक्रिसिटी कैप्रिसिटी हासिल करके रहेगा हमारी सरकार जिस तरह बायो फ्यूर्स पर जोड़ दे रही है वो सभी इन्वेस्टर्स के लिए बहुत बड़ी ऑपर्चुनिटी लेकर आया है अभी हाल ही मैं मैंने इट प्वेंटी फ्यूर्स को भी लॉंच किया है हमारे देश में एग्री बेश की कमी नहीं है ऐसे मैं देश के कौने कौने में इथेनोल प्रांट्स की स्थापना के मोके को इन्वेस्टर्स को छोड़ना नहीं चाहिए भारत में सोलर, विंड, बायो गैस का जो पोटेंशल है वो हमारे प्राइवेट सेक्टर के लिए किसी गोल्ड माइन या ओईल फिल्ड से कम नहीं है फ्रेंट्स, नेशनल ग्रीन हाइडरोजन मिशन के माध्यम से भारत हर साल 5MMT ग्रीन हाइडरोजन के प्रोड़क्शन का लक्ष लेकर चल रहा है प्राइवेट सेक्टर को एन्करेज करने के लिए इस मिशन में 19,000 करोड रुपिय से अधिक का प्रावधान किया गया है ग्रीन हाइडरोजन के प्रोड़क्शन के साथ ही आपके लिए और भी बहुत सारे अप्शन्स है जैसे एलेक्ट्रोलाइजर मैनुफेक्टरिंग ग्रीन स्टील की मैनुफेक्टरिंग लॉंग हॉल ट्रांस्पोर्टेशन के लिए फ्यूइल सेल्स के निर्माण में भी इन्वेस्ट्मेंट की अनेक अपर्टुनिटी आ रही है भारत में गोबर से दस हजार मिलियन क्यूबिक मिटर बायो गैस और एग्री रेसिड्यू से डेल लाख मिलियन क्यूबिक मिटर गैस के उत्पादन का पोटेंशल है इससे हमारे देश में सीटी गैस डिस्रिपिशन में एट परसेंट तक का योगदान हो सकता है इनी संभावनाओं की बज़े से आज गोबर्धन योजना भारत की बायो फ्यूवल स्ट्रेटरजी का एक एहम कॉंपोनेंट है इस बज़ेट में सरकार ने गोबर्धन योजना के तहत पान्सो नए प्लांट लगाने की गोशना की है ये पुराने जमाने के गोबर्धन गैस प्लांट की तरह नहीं होते इन आधुनिक प्लांट पर सरकार दस हजार करोड रुपिय कर्च करेंगी सरकार का वेस्ट टू एनर्जी प्रोग्रेम देश के प्राइवेट सेक्टर के लिए हमारे MSMS के लिए एक नया मार्केट बना रहा है गाउं से निकलने वाले एगरी वेस्ट के साथ ही शहरों के मुनिसिबल सॉलिड वेस्ट से भी CBG का प्रोडक्शन उनके लिए बहतरीन मोका है प्राइवेट सेक्टर को उत्साहित करने के लिए सरकार टैक्स में छुट के साथ ही आर्थिक मदद भी दे रही है साथियों भारत की वेहिकल स्क्रेपिंग पॉलिसी ग्रीन ग्रोड स्ट्रेटेजी का एक एहम हिस्सा है वेहिकल स्क्रेपिंग को पॉल्साहित करने के लिए सरकार ने इस बजेट में तीन हजार करोड रुपिये का प्रावधान किया है आने वाले कुछ महिनों में केंद्र और राज्य सरकार की करीब करीब तीन लाख गाडियों को स्क्रेप किया जाना है ये गाडियां पंदरा साल से ज़्यादा पुरानी हो चुकी है इन में पॉलिस जिन वेहिकल का उप्योग करती है वो गाडिया है खास करके हमारे हॉस्पिटल्स में जो एम्यूलन्स है हमारे पब्लिक ट्रांस्पॉर्ट के जो बसीज है वेहिकल स्क्रेपिंग आप सभी के लिए बहुत बड़ा मार्केट बनने जा रहा है ये री यूज री साइकल और रीकवरी के सिधान पर चलते हुए हमारी सर्कुलर एकोनोमी को भी नई ताकत देगा मैं भारत के नवजवानों को हमारे स्टार्ट अप्स को सर्कुलर एकोनोमी के विबिन्न माध्यम से जूढने का भी आगर करूंगा फ्रेंड्स भारत को अगले छे साथ साल में अपनी बैटरी स्टोरेज केपिसिटी को बढ़ा कर 125 गिगावर्ट अवर्स कर रहा है ये लक्ष जितना बड़ा है उतना ही आपके लिए इसमें नई संभावनाय बन रही है इसे हासिल करने के लिए लाखों करोड रुपिय के निवेश की आवश्रक्ता है बैटरी डेवलपर्स को सपोर्ड करने के लिए सरकार ने इस बजेट में वाइबिल्टी गैप फंडिंग स्कीम की भी गोश्रा की है भारत में वाटर बेज़ ट्रांस्पोर्ट एक बहुत बड़ा सक्टर है जिसमें आने वाले दिनों में बहुत तेजी आने वाली है आज भारत अपने कोस्टल रूट के जरिये सिरफ फाइव परसेंट कारगों का ट्रांस्पोर्ट करता है इसी तरह इनलेल बोटर बेज़ के जरिये सिरफ टू परसेंट कारगों भारत में ट्रांस्पोर्ट होता है जिस तरह भारत में बोटर बेज़ का निर्माण हो रहा है उसमें इस खेतर में आप सभी के लिए बहुत सारी अपर्चुनिटीज बन रही है साथियों भारत ग्रीन एनर्जी से जुड़ी टेक्लोलोजी में दुनिया में लीड ले सकता है ये भारत में ग्रीन जॉब्स को बढ़ाने के साथ ही ग्लोबल गुड में भी बहुत मदद करेगा ये बजेट आपके लिए एक आउसर तो है ही इसमें आपके भविष्य की सुरक्षा गारंटी भी समाहित है बजेट के हर प्रावधान को अमल में लाने के लिए हमें तेजी से काम करना है, मिलकर के काम करना है आप सभी आज के इस वेबिनार में बहुत गंभीरता से चर्चाएं करेंगे ये बजेट पर की चर्चा बजेट में क्या होना चाहिए था क्या नहीं होना चाहिए था इसके संदर्प में नहीं है अब बजेट आ चुका है, सौनसद में अल्रेडी पेश हो चुका है, अब हम सब ने मिल करके, सरकार ने और देश्वासियों ने मिल करके, इस बजेट की एक एक चीश को बहुत ही अच्छे तरीके से कैसे लागू करें, नए नए इनोवेशन कैसे करें, देश में ग्रीन ग्रोथ को हम कैसे सुनिशित करें, आप आपकी टीम इसके लिए आगे आएं, सरकार कंदे से कंधा मिला करके आपके साथ चलने के लिए तयार है, मैं फिर एक बार इस वेबिनार के लिए समय निकालने के लिए, आप सभी निवेशकों का, स्टार्ट अप बलके जवानों का, एक्रिकर्टर फिल्ड के लोगों का, एक्सपर्स का, एकेडेमिशन्स का, रदे से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, और इस वेबिनार के सब भलता के लिए अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।